नमस्कार दोस्तों, namastehindurituals में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के व्यस्त जीवन शैली में हमारे पास बहुत कम समय होता है, जिस वजह से हम काफ़ी लंबी पूजा नहीं कर पाते हैं। इसलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि अगर आप बृहस्पतिवार के व्रत करना चाहते हैं तो किस तरीके से आसानी से आप ये व्रत कर सकते हैं, कितने व्रत करने चाहिए, पूजा की विधि और इसका महत्व क्या है, कब से शुरू करें, व्रत में क्या-क्या नहीं करना चाहिए, क्या खाना चाहिए और उद्यापन किस प्रकार करना चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, बृहस्पतिवार को विष्णु भगवान एवं बृहस्पति देव दोनों की पूजा होती है, जिससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। कुंवारी लड़कियां इस व्रत को इसलिए करती हैं जिससे कि उनके विवाह में आने वाली रुकावटें दूर हो जाएं। ऐसा कहा जाता है दोस्तों कि अगर आप एक वर्ष में गुरुवार का व्रत करते हैं तो आपके घर में कभी भी पैसे रुपयों की कमी नहीं होती और आपका पर्स कभी भी खाली नहीं रहता है। अब दोस्तों, सवाल उठता है कि कितने गुरुवार का व्रत करें, तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपको एक वर्ष में सोलह गुरुवार व्रत करने चाहिए। सोलह गुरुवार व्रत करने से आपको मनोवांछित फल मिलते हैं और व्रत पूरे करने के सत्रहवें गुरु-, गुरुवार को आप उद्यापन कर सकते हैं। इस व्रत को शुरू करने का शुभ शम-, समय क्या होता है दोस्तों? इसका शुभ समय होता है पूष या पौष के महीने को छोड़कर, जो करीब दिसंबर या जनवरी में आता है, उसको छोड़कर आप इस व्रत को किसी भी माह के शुक्ल पक्ष के प्रथम गुरुवार से शुरू कर सकते हैं। शुक्ल पक्ष बहुत ही शुभ समय होता है दोस्तों किसी भी नए कार्य की शुरुआत करने के लिए। अब एक क्वेश्चन आता है कि अगर महिलाओं को पीरियड्स हो जाते हैं इस समय पर तो उन्हें व्रत कंटिन्यू कैसे करना चाहिए। देखिए, अगर किसी भी बृहस्पतिवार को आपको पीरियड्स हो जाते हैं तो आप उसको छोड़कर अगला कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों पूजा की विधि। व्रत की विधि के लिए आपको बहुत ही कम सामग्री चाहिए, जैसे कि चने की दाल, गुड़, हल्दी, थोड़े से केले, एक उपला जो हवन करने के लिए होता है, भगवान विष्णु की फोटो, और अगर केले का पेड़ हो तो बहुत ही अच्छा है दोस्तों। आप किसी भी मंदिर में या पास में जहाँ भी आपको केले का पेड़ मिले आप वहाँ जाकर ही पूजा कर सकते हैं।
व्रत वाले दिन सुबह उठकर आपको स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होना है। सबसे पहले आप भगवान के आगे बैठ जाइए और भगवान को साफ कीजिए या कहें कि स्नान कराइए। चावल और पीले फूल लेकर सोलह गुरुवार व्रत करने का संकल्प लीजिए और उन्हें छोटा पीला वस्त्र अर्पण कीजिए। और अगर केले के पेड़ के सामने पूजा कर रहे हैं तो भी छोटा पीला कपड़ा चढ़ाइए, ये बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों। आजकल लोगों के घर छोटे होते हैं तो आमतौर पर उनके घरों में केले का पेड़ नहीं होता है, इसलिए आप अपने घर के मंदिर में ही व्रत की विधि कर सकते हैं अगर आपके आसपास भी कहीं भी केले का पेड़ नहीं है। एक लोटे में जल रख लीजिए, उसमें थोड़ा सा हल्दी डालकर विष्णु भगवान या केले की पूजा कर रहे हैं तो उसी पे चढ़ा दीजिए। तिलक करिए भगवान का हल्दी या चंदन से। पीला चावल जरूर चढ़ाइए, घी का दीपक जलाइए, कथा पढ़िए। कथा का वीडियो भी दोस्तों मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, वो देख सकते हैं। कथा के बाद आप छोटा सा हवन भी कर सकते हैं। गाय के उपले को गर्म करके उस पर घी डालिए और जैसे ही अग्नि प्रज्वलित हो जाए उसमें हवन सामग्री के साथ गुड़ और चने की भी आहुति देनी होती है। पाँच, सात या ग्यारह ओम गुम गुरुवे नमः मंत्र के साथ हवन के बाद आरती कर लीजिए और अंत में क्षमा प्रार्थना करिए। पूजा पूरी होने के बाद आपके लोटे में जो पानी है उसे अपने घर के आसपास के केले के पेड़ पर चढ़ा दीजिए, नहीं तो आप सूर्यदेव को भी अर्पण कर सकते हैं। इस दिन आप केले के पेड़ की पूजा करते हैं, इसलिए गलती से भी केला नहीं खाना चाहिए। आप इसे केवल पूजा में चढ़ा सकते हैं और प्रसाद में बांट सकते हैं। अगर कोई गाय मिले तो उसे चने की दाल और गुड़ जरूर खिलाइए, इससे बहुत ही पुण्य मिलता है दोस्तों। अब बात करते हैं कि अगर आपने बृहस्पतिवार का व्रत रखा है तो वो कौन से कार्य हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करने हैं। पहला है दोस्तों, बालों में तेल नहीं लगाना है। बालों को भूल कर भी नहीं धोना है, इससे बृहस्पति देव बहुत ही रुष्ट हो जाते हैं। बाल कटवाने नहीं चाहिए। घर में पोछा लगाने से भी बचना चाहिए। कपड़े धोबी को नहीं देने चाहिए। नमक और खट्टा भी नहीं खाना चाहिए। इसमें आपको मीठे खाने का ही सेवन करना चाहिए। पीला या मीठा ही खा सकते हैं। चने की दाल की पूड़ी या पराठा एक समय आप इसमें सेवन कर सकते हैं। पुरुष अगर इसको करते हैं तो ये व्रत लगातार सोलह गुरुवार कर सकते हैं। परंतु दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, महिलाएँ या लड़कियों को यह व्रत तभी करना चाहिए जब वो पूजा कर सकती हो। मुश्किल दिनों में ये व्रत नहीं करना चाहिए।
अब बात करते हैं दोस्तों उद्यापन विधि की। उद्यापन के एक दिन पहले पांच चीज़ें लाकर रख लीजिए, चने की दाल, गुड़, हल्दी, केले, पपीता और पीला कपड़ा, और अपनी सामर्थ्य के अनुसार दक्षिणा रख दीजिए। फिर गुरुवार को हर व्रत की तरह यथावत पूजन कीजिए। प्रार्थना करिए कि आपने जो संकल्प लिया था वो आज आपका पूर्ण होता है। भगवान आप पर आपकी अपनी कृपा बनाए रखे। और आज आप पूजन का उद्यापन करने जा रहे हैं और पूजा में ये सारी सामग्री भगवान विष्णु को चढ़ाकर किसी ब्राह्मण को दान कर दें, उनका आशीर्वाद लें। दोस्तों, इस विधि से व्रत करने से आपको सभी कष्टों को दूर करते हैं भगवान बृहस्पतिवार और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। दोस्तों, बृहस्पतिवार का व्रत करने का बहुत ही महत्व है, बहुत ही ज़्यादा। इससे आपके घर में धन संपदा बढ़ती है, जिनके विवाह नहीं हो रहे हैं उनके विवाह हो जाते हैं, सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, परिवार में सुख संपत्ति बढ़ती है। तो दोस्तों, इस व्रत को जरूर कीजिए और बृहस्पति देवता की कृपा आप पर बनी रहेगी। उम्मीद करूंगी कि आपको इस विधि से किया गया व्रत आपका जरूर पूर्ण हो। और अगर आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। ओम राधे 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 दोस्तों, namastehindurituals।